Very good morning, financial freedom show में आपका स्वागत है। मैं हूं सीएस सुधीर। मिस्टर कल्याण ने फाइनेंशियल ffreedom App पर सवाल पूछा है। वो कहते हैं आप हमेशा टर्म इंश्योरेंस खरीदने की बात करते हैं, ये क्यों जरूरी है? हमें टर्म इंश्योरेंस क्यों खरीदना चाहिए? मैं मिस्टर कल्याण को जवाब दूं इससे पहले मैं आपको एक कहानी सुनाता हूं। मेरा एक दोस्त है जिसने मेरे साथ स्कूल और कॉलेज में पढ़ाई की, हम साथ ही थे। वो बेंगलुरु में रहता है। तो मैंने सोचा कि एक रविवार को मेरा परिवार उसके परिवार से मिलने जाएंगे, क्योंकि उसने कुछ महीने पहले मुझे बुलाया था। कुछ महीने पहले उसने मुझे फोन किया था कि मैं अभी बेंगलुरु में काम कर रहा हूं और मेरी तनख्वाह भी अच्छी है। मैं जानता था कि वो बहुत ही अच्छे घर से है, क्योंकि मैं उसके माता-पिता को भी जानता था। तो इस तरह मैं लगभग सब कुछ जानता था। तो अब उसने कहा कि मेरे माँ-बाप ने इतने कष्ट उठाकर मुझे इतना पढ़ाया और अब जब मैं अच्छा कमा रहा हूं, मैं उन्हें बेंगलुरु ले आया हूं। गांव में गांव में उनका बस एक छोटा सा घर था, उन्होंने उसे भी बंद रखा है। तो वो बहुत खुश था, उसे खुद पर नाज था कि उसने इतना अच्छा किया है जिंदगी में और उसके माँ-बाप खुश हैं, शादी हो गई है, दो बच्चे हैं। तो उसने उसकी कहानी बताई। मुझे उसकी कामयाबी के बारे में सुनकर बहुत अच्छा लगा। मुझे लगा कि मुझे उससे मिलना चाहिए। एक रविवार मैं अपने परिवार के साथ उस तरफ गया था, तो सोचा उससे मिल आऊं। तो फिर मैंने आ, मेरे पास उसका पता था, तो मैं उसके घर गया और फिर आ, मैंने सिक्योरिटी से पूछा और अंदर चला गया। उसे वहां ना पाकर मुझे बहुत ताज्जुब हुआ। वो वहां नहीं था, यानी वो वहां उस घर में उस वक्त नहीं था, ऐसा नहीं था, वो इस दुनिया में ही नहीं था, वो चला गया था। उसके परिवार ने मुझे बताया कि वो कैसे कुछ हफ्ते पहले चल बसा एक रोड एक्सीडेंट में, और फिर पूरा परिवार इस आघात से गुजर रहा था। माँ-बाप मुश्किल में थे और उसके बच्चे अच्छे इंटरनेशनल स्कूल में पढ़ रहे थे और अब वो चिंताग्रस्त हो गए कि अब उनकी फीस कैसे भर पाएंगे वो लोग। तो अब वो सोच रहे हैं कि उन्हें गवर्नमेंट स्कूल में भेजें या नहीं, क्या हमें गांव वापस जाना चाहिए। उस औरत ने अपनी जिंदगी में कभी काम नहीं किया था और बहुत ही मामूली सी शिक्षा ली थी। वो सोचने लगी कि क्या मुझे किसी गवर्नमेंट कंपनी में काम करना चाहिए या बर्तन झाड़ू पट्टे का काम कर लेना चाहिए। उसके पिता जो ड्राइवर का काम करके कुछ पैसे कमाते थे, वो सोच रहे हैं कि ड्राइवर की नौकरी कर लें। एक बार फिर से जरा सोच कर देखिए, ये माँ-बाप पहले जिंदगी अच्छी तरीके से बिता रहे थे कंपनी के दिए हुए ग्रुप मेडिक्लेम इंश्योरेंस की वजह से, और आज उन्हें गवर्नमेंट अस्पताल की चक्करें काटनी पड़ती हैं, उनकी मुश्किलें बढ़ गई हैं। मैं चाहता हूं आप एक बार जरूर सोचें, जो मेरे दोस्त के साथ हुआ वो कल को आपके साथ भी हो सकता है। क्या आप चाहते हैं आपके साथ ऐसा हो? आप नहीं चाहते। मैं चाहता हूं आप समझें, टर्म इंश्योरेंस खरीदना एक जरूरत है, कोई ऐशो आराम की चीज नहीं। मैं नहीं चाहता आप मुझे टर्म इंश्योरेंस खरीदने की कोई और वजह पूछें।
आपको खरीदना ही है, ये बहुत जरूरी है। तो जब टर्म इंश्योरेंस खरीदने की बात आती है, मैं बता रहा हूं ये सबसे सस्ता इंश्योरेंस है। एक करोड़ रुपयों के कवरेज के लिए एक तीस साल के आदमी के लिए सिर्फ आठ हजार रुपये भरने पड़ते हैं। अगर आप आठ हजार रुपये भरेंगे और कल सुबह आपकी जान चली जाए तो आपके परिवार को एक करोड़ रुपए मिलेंगे। आप जानते हैं अगर परिवार में कोई मौत हो तो दो बातों का नुकसान होता है, पहला है आर्थिक नुकसान और दूसरा मानसिक नुकसान। मानसिक नुकसान यानी मेरा पति चला गया, मेरा बेटा चला गया, मेरे पापा नहीं रहे, कोई भरपाई नहीं कर पाएगा। लेकिन आर्थिक नुकसान की भरपाई हो सकती है, जो जो पैसे वो कमा कर लाते थे परिवार में। इसीलिए मैं चाहता हूं कि आप देखें कि आपके पास अच्छा टर्म इंश्योरेंस है। टर्म इंश्योरेंस क्या है, आपको कितना कवरेज चाहिए, आपके सालाना आमदनी से बीस गुना ज्यादा। मैंने टर्म इंश्योरेंस पर एक कोर्स डिजाइन किया है फाइनेंशियल ffreedom App पर। जी हां, बहुत ही विस्तृत जानकारी है उसमें। आप एक बार देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं, अच्छा टर्म इंश्योरेंस कैसे चुने और टर्म इंश्योरेंस के बारे में सब कुछ। मैं चाहता हूं आप फाइनेंशियल ffreedom App पर जरूर देखें। साथ ही हमारे पास फार्मिंग, बिजनेस, करियर और Personal Finance पर कोर्सेज हैं फाइनेंशियल ffreedom App पर, आप उन्हें जरूर देखिए। आप फाइनेंशियल ffreedom App डाउनलोड कर सकते हैं Play Store या App Store से, और अगर आपको कोई सवाल हो तो ऐप में पोस्ट कर सकते हैं। मैं आपके सवाल का जवाब मेरे अगले एपिसोड में दूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया। प्रज्ञ बने, धनी बने।